Hi friends, आज शुरू करते हैं I hate you का रीमेक का Part-3. पिछले पार्ट में हमने सुना था ईबो और मेंग जो शाहजहां को बुली करते हैं, जिसके वजह से जान उन दोनों का अरेस्ट करवा देता है। अब आगे की स्टोरी। मेंग सीक्रेटली शाहजहां और वांग ईबो की बातें सुन लेता है। वो ये बात जान लेता है कि शाहजहां प्रेग्नेंट है, जिसके बारे में उसे पता नहीं था। वो तो पूरी तरह शॉक हो जाता है। उसे लगा था कि ईबो की शादी अरेंज मैरिज है, जो दोनों रिच फैमिली के बीच में हुआ है। उसे तो इस बारे में पता भी नहीं था। जान प्रेग्नेंट है, इसीलिए उसका बॉयफ्रेंड उसे शादी करने के लिए एग्री हुआ है। क्या ईबो मुझे चीट कर रहा है? वो मेरे पीछे शाहजहां के साथ सोता है, वो सीक्रेटली लवर रखा हुआ है, मुझे इस बारे में पता नहीं है। ईबो और मेंग दोनों सेल में आते हैं। वो दोनों बहुत ज़्यादा थक गए थे। ईबो मेंग के पास बैठते हुए कहता है, बेबी तुम ठीक हो ना? तुम अच्छे नहीं दिख रहे हो। मेंग इमीडिएटली थोड़ा सा मूव हो जाता है और ईबो की तरफ देखते हुए कहता है, तुम मुझे इस बारे में कब बताने वाले थे कि तुम उस रिच बॉय से इसलिए शादी की थी क्योंकि वो प्रेग्नेंट है और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वांग ईबो तुम हो। ईबो तो पूरी तरह सरप्राइज हो जाता है। उसने ऐसा कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो अपने बॉयफ्रेंड को इस तरह बताए। अब ईबो मेंग को समझाने लगता है, बेबी मेरी बातें सुनो, ये बस एक मिस्टेक है। उस वक्त मैं ठीक सेंस में नहीं था। मैंने अपने दोस्तों के साथ बेट लगा लिया था और उसके बाद मैं ड्रंक हो गया और इतनी बड़ी मिस्टेक हो गया। मैं बस राइट टाइम का इंतज़ार कर रहा था कि मैं तुम्हें कब बता सकूं। ईबो तो बहुत ज़्यादा डर गया था कहीं उसका बॉयफ्रेंड उसे डंप ना कर दे। ये उसकी गलती थी, उसने अपने बॉयफ्रेंड को चीट किया था। मैं गुस्सा होते हुए कहता है, मिस्टेक, तुमने अपने दोस्तों के साथ बेट लगाया और किसी को प्रेग्नेंट भी करवा दी, और जबकि हम दोनों 3 साल से डेट कर रहे हैं। मैं हमेशा तुम्हारे लिए लॉयल रहा, तुमने मेरे साथ कभी भी सेक्स नहीं किया, हमेशा कहा कि शादी के बाद ही सब कुछ करेंगे, मगर तुम किसी दूसरे के साथ नाइट स्पेंड करके आ गए। ये मेरे लिए अनफेयर नहीं है। तुम ऑलरेडी ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि दूसरे से बेबी, मुझसे नहीं। तुम मेरे साथ बेट्रेड कर रहे हो, तुम हमारे प्यार को बेट्रेड कर रहे हो। ये कहकर वो बड़ी ज़ोर से रोने लगता है।
वांगीबो कहता है, मुझे पता है मैंने अपने प्यार को चीट किया है, मगर ये बस मेरी गलती है, मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। शाहजहां और वो सो कॉल्ड बेबी मेरे लिए कुछ भी नहीं है, मैं उन दोनों की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेने वाला। मुझे बस एक दूसरा चांस दे दो। मैंने भी तुम्हें एक दूसरा चांस दिया था जब तुमने एक साल पहले मुझे चीट किया था। प्लीज़ तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। मैं उसकी तरफ देखते हुए कहता है, ओ इसीलिए तुमने डिसाइड किया मुझसे रिवेंज लेने के लिए। तुमने उसी वजह से दूसरे के साथ नाइट स्पेंड करके आ गए और किसी को प्रेग्नेंट भी बना दिया। तुमने ऑलरेडी उस बात को नहीं भूले हो, मुझे माफ़ भी नहीं किया था। बस वेट कर रहे थे किसी राइट टाइम आने पर तुम उसका पे बैक कर सको। ईबो कहता है, ऐसी बात नहीं है, ये सच नहीं है, प्लीज़ मुझे दूसरा चांस दे दो, मैं दोबारा तुम्हें कभी भी हर्ट नहीं करूँगा। प्लीज़ फिर से शुरू करते हैं, मैं ऐसा कभी भी नहीं करने वाला। ये कहकर वो मेंग से रिक्वेस्ट करने लगता है, मगर मेंग कुछ भी नहीं कहता। वहाँ उससे थोड़ा सा दूर हो जाता है। उसे थोड़ा सा टाइम चाहिए था इस रिलेशनशिप के बारे में सोचने के लिए। इस तरह एक हफ्ते बीत जाते हैं। शाहजहां ईबो और मेंग को रिलीज़ करवा देता है। जहान अपनी वेडिंग रिंग की तरफ देखकर सहाय करते हुए मन में कहता है, ये बस एक वेडिंग का रिंग है जिसमें ना कोई प्यार है ना इंटरेक्शन है, कुछ भी नहीं है। मगर जब बबी बड़ा हो जाएगा उसे पता चलेगा कि उसका सिंगल पेरेंट है तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा, हार्ट ब्रोकन हो जाएगा, या फिर सभी उसे बुली करने लगे तो सिंगल पेरेंट के वजह से वो बस अपने बेबी को लिए भेज देना चाहता था। दूसरी तरफ मेंग ईबो का वेट नहीं करता, वो थोड़ा सा टाइम लेकर किसी के साथ चला जाता है। ईबो भी उसे कुछ भी नहीं कहता। उसे पता था कि मेंग अभी बहुत ज़्यादा सैड है और हार्ट ब्रोकन है, इसे एक्सेप्ट करने के लिए उसे थोड़ा सा टाइम चाहिए। ईबो के लिए तो यही एनाफ था कि इसे मेंग ने अभी ब्रेकअप नहीं किया था। अब ईबो शाहजहां से और ज़्यादा नफरत करने लगता है। वो इस सब की गलती जहान को ही मानने लगता है। जैसे ही वो घर वापस आता है वह देखता है शाहजहां काउच पर बैठा हुआ है। अब वो उसे बॉदर नहीं करता। ईबो तो अभी उसे कुछ भी नहीं कहना चाहता था, वो बस परफेक्ट टाइम का इंतज़ार कर रहा था जिससे वो शाहजहां को ये सब कुछ के लिए रिग्रेट फील करवा सके। दूसरी तरफ मेंग किसी से मिलने के लिए जाता है जो एक मिडिल एज का इंसान था। उसके पास जाकर कहता है, अंकल I am sorry, मैं इतने दिनों से आपसे कोई कांटेक्ट नहीं कर पाया या फिर आपसे मिलने नहीं आ पाया था, मेरे साथ कुछ हो गया था।
वो इंसान कहता है, अब तुम बताओ, क्या तुम अपनी प्लानिंग में सक्सेस हो पाए? तुम वो डॉक्यूमेंट लेकर आ पाए? तुम उस इंसान को कन्विंस कर पाए कि तुम उसकी प्रॉपर्टी का एक हिस्सा हो? मैं अपनी मुट्ठी टाइट करते हुए कहता है, अंकल I am sorry, मैं अपनी सक्सेस के बहुत ज़्यादा करीब था, मगर मैंने कभी भी ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था कि सडनली इतनी जल्दी चेंज हो जाएगा। मेरा बॉयफ्रेंड वांग यीबो एक पर्सन से शादी कर चुका है जो बहुत ज़्यादा रिच है। अब वो उसके बेबी को भी कैरी कर रहा है। वो पर्सन स्मिक करते हुए कहता है, तुम्हें पता है हमें क्या ज़रूरत है, हमें उसकी फैमिली से इतना ज़्यादा अटैचमेंट की ज़रूरत नहीं है, हमें तो उसकी फैमिली को डिस्ट्रॉय करना है और वो पर्सन उसे तो इस बात का पे बैक करना पड़ेगा। उस सो कॉल्ड शाहजहां को तुम मज़ा चखाओ, मेरे पास प्लान है, तुम उसे थोड़ा सा बस सफ़र करवाओ, उसके बाद वो ही हमारे रास्ते से हट जाएगा। मैं अब समझ जाता है उसे क्या करना है, उस शाहजहां से उसे किस तरह का डील करना है। अब दो हफ्ते बीत जाते हैं। शाहजहां पूरी तरह सेफ था, बिना साउंड बिना ड्रामा के। जहान के कंसंट्रेट अब बस अपनी बेबी के ऊपर था। वो बस अपने पेरेंट्स और कुछ दोस्तों के साथ ही वो हमेशा रहता था। वो पूरी तरह सेफली रहता था। वो अब दो महीने की अगले प्रेग्नेंट हो चुका था। वो नॉर्मली से कोई काम भी नहीं कर पा रहा था। वो किसी की हेल्प की ज़रूरत था, मगर जहान हमेशा इंडिपेंडेंट ही जिया है। उसने अपने पेरेंट्स के भी डिपेंडेंट नहीं रहा। उसके हाई स्कूल के एजुकेशन के बाद वो हर चीज़ के पे उसने खुद किया है। वांग यीबो भी इन दिनों अपने बॉयफ्रेंड को मनाने के लिए लग गया था। वो दोनों डिसाइड करते हैं कि सब कुछ भूल जाएंगे और फिर से अपनी लाइफ शुरू करेंगे। शाहजहां के जाने के बाद वो दोनों शादी कर लेंगे। मेंग तो ऑलरेडी प्लानिंग कर चुका था। वो किसी भी वक्त जान पर अटैक कर सकता था। वो बस टाइम का इंतज़ार कर रहा था। एक दिन शाहजहां उसके सामने रिक्वेस्ट करेगा, मगर उस वक्त बहुत लेट हो चुका होगा। आज शाहजहां चेकअप करने के लिए जाने वाला था। डॉक्टर से आज अपॉइंटमेंट था। वो खाना ऑर्डर करते हुए ब्रेकफास्ट कर लेता है। वो सब कुछ लेकर जाने के लिए रेडी हो जाता है। वो देखता है सीढ़ियों के पास मेंग खड़ा हुआ है। वो किसी का वेट कर रहा है, शायद अपना सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड का। मन में कहता है शायद उसे जेल की हवा अच्छे लगने लगा था, इसीलिए तो वो इतना ज़्यादा पतला हो गया है। वो उसे इग्नोर करते हुए वहाँ से जाने ही वाला था कि मेंग उसके सामने आ जाता है अपनी एक्शन लेने के लिए। जान उसकी तरफ देखते हुए कहता है, तुम मुझसे क्या चाहते हो? रियली में मेरे पास टाइम नहीं है तुम्हारे साथ एक गेम खेलने के लिए।
मेंग स्मिक करते हुए कहता है, तुम एक स्नैचर हो, क्या तुम मुझसे डर रहे हो? तुम्हें बहुत ज़्यादा एम्बेरस फील हो रहा है, तुम बहुत ज़्यादा सेमलेस हो जो किसी के मेन को चुरा लेते हो। जान अपना सर हिलाते हुए डिसाइड करता है उसे इग्नोर करके जाने के लिए, मगर मेंग फिर से उसके सामने आ जाता है। जब वह देखता है ईबो उसके रूम से बाहर आ रहा है। जान कहता है, तुमने कहा मैंने तुम्हारे मैन को चुराया है, ठीक है मैं एडमिट करता हूँ मैं सेमलेस हूँ, मैंने तुम्हारे मैन को चुरा लिया था क्योंकि तुम इस काम में पूरी तरह फेल हो गए हो, इसीलिए मैंने ही डिसाइड किया था कि मैन को ये दिखाना चाहिए, देखो मैं उसकी बेबी को कैरी कर रहा हूँ, हम लोग बहुत जल्दी पेरेंट भी बनने वाले हैं, मगर तुम क्या इतने सालों की रिलेशनशिप में भी कुछ भी नहीं है, मैं बस वन नाइट स्टैंड में ही मैं उसके वाइफ बन गया और उसके बेबी से प्रेग्नेंट भी हूँ, तुम्हारा और मेरा तो कोई भी मैच नहीं है, प्लीज़ मेरा टाइम बिना वेस्ट किए हुए मेरे सामने से हट जाओ। ये कहकर वो मेंग को पुश कर देता है, मगर मेंग जान के हाथ को पकड़कर वो एक नाइफ निकाल देता है। जान सडनली रिएक्ट करते हुए उस नाइफ को पकड़ लेता है। मेंग तो उसी नाइफ से अपनी बेली पर स्टैब कर देता है, जिसके वजह से उसके बॉडी से ब्लड निकलने लगता है। जहान तो पूरी तरह घबरा गया था, वो समझ नहीं पा रहा था अभी क्या हुआ है। वो अभी भी उस नाइफ को पकड़ा हुआ था। मेंग कहता है, तुमने ऐसा क्यों किया मेरे साथ? मैंने तुम्हें ऑलरेडी कह चुका हूँ ना, मैं तुम्हें और ईबो को छोड़ के चला जाऊँगा, तुम दोनों पीसफुली जी लेना, फिर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? ये कहकर वो सीढ़ियों से रोल होते हुए नीचे चला जाता है। जान के हाथ से नाइफ गिर जाता है और अपना सर हिलाते हुए डरते हुए कहता है, मैंने ऐसा नहीं किया, मैंने उसे स्टॉप नहीं किया, वो मेरे साथ ट्रिक कर रहा है। ईबो जैसे ही देखता है कि उसके बॉयफ्रेंड को शाहजहां ने स्टॉप किया है, वो मेंग के पास दौड़ के जाकर कहता है, बेबी प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं अभी एंबुलेंस को कॉल करता हूँ, प्लीज़ थोड़ा सा रुको। ये कहकर वो एंबुलेंस को कॉल करता है और मेंग को लेकर हॉस्पिटल चला जाता है। जहान भी अपनी कार से उन दोनों को फॉलोअप करने लगता है। वो ऐसा प्रिटेंड भी नहीं कर सकता, उसे कोई परवाह नहीं है, वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हार्टेड है, उसे पता था उसकी कोई भी गलती नहीं है, मगर फिर भी वो ह्यूमन था, वो इस चीज़ को इग्नोर भी नहीं कर सकता था।
अब हॉस्पिटल में ईबो देखता है जान कहीं दूर पर एक कॉर्नर पर खड़ा हुआ है जो अपनी उंगलियों के साथ वो खेल रहा है। ईबो बहुत ज़्यादा वरीड था और गुस्से में भी। वो जान के पास जाकर उसके नेक को पकड़ते हुए दीवार में पुश कर देता है। अगर मेरे बॉयफ्रेंड को कुछ भी हुआ ना तो फिर मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। तुमने मेरे सामने मेरे बॉयफ्रेंड को मारने की कोशिश की। मैंने कभी भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैंने एक किलर से शादी किया है। ये कहकर वो चिल्लाने लगता है। जहान भी स्ट्रगल नहीं करता फ्री होने के लिए। वो बस कप करते हुए कहता है, मैंने नहीं किया, मैंने किसी को मारने की कोशिश नहीं किया। वो ईबो को समझाने की कोशिश करता है। ईबो कुछ कहे उसी समय नर्स आ जाता है। वो ईबो की तरफ देखते हुए कहता है, पेशेंट की लीवर पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो गया है, उसे इमीडिएटली रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है। हमारे हॉस्पिटल में अभी मैचिंग लीवर नहीं है, अगर कोई कैपेबल है तो जल्दी अरेंज कीजिए। अब ईबो जहान की तरफ देखने लगता है और स्मिक करते हुए जहान को पकड़ते हुए कहता है, इस इंसान का ब्लड मेरे बॉयफ्रेंड के साथ पूरी तरह मैच करता है, अभी मेरे बॉयफ्रेंड को बचाओ। जहान चिल्लाते हुए कहता है, ईबो तुम ऐसा नहीं कर सकते, अभी मैं प्रेग्नेंट हूँ, अब हमारा फर्स्ट ट्रिमेस्टर है, मैं अपनी बेबी को खो सकता हूँ, प्लीज़ ऐसा मत करो। वो अपने बेबी के लिए कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहता। ईबो चिल्लाते हुए कहता है, मुझे कोई परवाह नहीं तुम्हारे लाइफ से, तुम्हें जो गलती किया है उसका पे बैक करना पड़ेगा। ये कहकर वो अपने बॉडीगार्ड को जान के पकड़ने के लिए कहते हैं। जान चिल्लाते हुए कहता है, ईबो ये हमारा चाइल्ड है, तुम इस तरह हमारे बेबी को नहीं मार सकते, तुम उसके फादर हो, प्लीज़ ऐसा मत करो। I swear मैंने मेंग को स्टॉप नहीं किया है, वो अपने आप को स्टॉप किया है। मगर ईबो तो शाहजहां के बाद कुछ भी नहीं सुनता। वो बस चिल्लाते हुए कहता है, मुझे कोई परवाह नहीं, मैं उस बेबी का कोई भी फादर नहीं हूँ। डॉक्टर क्विकली आप सर्जरी कीजिए और मेरे बॉयफ्रेंड की जान बचाइए।